देखिए लिखा हुआ गोली दर्पणों की वक्रता त्रिज्या आर तथा फोकस दूरी एफ में क्या है, संबंध है। एफ बराबर आर बाई टू या आर बराबर टू एफ या फोकस दूरी बराबर वक्रता त्रिज्या बटे क्या होती है, दो है। तो मैंने पिछले वीडियो में आपको अवतल दर्पण के लिए एफ और आर का संबंध बताया था, परंतु इस वीडियो में हमें उत्तल दर्पण के लिए एफ और आर का संबंध क्या करना है, ज्ञात करना है। ठीक, तो देखिए कैसे हम ज्ञात कर रहे हैं, बहुत आसानी से आप देखते जाइएगा, ठीक है ना, कोई दिक्कत किसी को नहीं है ना, बस आप देखते रहिए, बस पांच मिनट का आप समय दीजिएगा, जितना भी कुछ हम समझा रहे हैं बस फिगर से समझाएंगे, ठीक है ना, क्लियर। तो फिगर में आप समझेंगे तो बहुत सारा चीज हेल्प मिलेगा आगे आपको लगाने में, ठीक। तो देखिए सबसे पहले क्या बना लिखा है उत्तल दर्पण के लिए, तो हम सबसे पहले उत्तल दर्पण बनाएंगे। क्या बनाएंगे, उत्तल दर्पण। ध्यान से देखिएगा यहाँ पर, ठीक, ये बन गया आपका उत्तल दर्पण यम वन और क्या हो गया, यम टू हो गया, ठीक। अब यम वन और यम टू, ये जो परावर्तक पृष्ठ है, इस परावर्तक पृष्ठ का जो बीच वाला बिंदु होता है उसे बोलते हैं ध्रुव। क्या बोलते हैं, ध्रुव, ठीक। और ध्रुव किससे दर्शाया जाता है, पी से, ठीक, क्योंकि पी मतलब पोल, पोल मतलब क्या होता है, ध्रुव होता है। क्लियर हो गया। अब इसको अगर हम ऐसे आभासी करें ऐसे, तो यहां बीच में मिलेगा क्या, सी मिलेगा। क्या मिलेगा, सी। क्लियर हो गया ना। अब इस सी और पी को हम ऐसे मिलाएंगे, सी और पी को मिलाएंगे तो यहां पर आपका ये निकल कर आया मुख्य अक्ष। कौन सा अक्ष हो गया, मुख्य अक्ष हो गया, ठीक, क्लियर हो गया। अब यहां पर हमें क्या करना है कि मुख्य अक्ष बन गया, सब टोटल दर्शा दिया। पी और सी के बीच में आपका फोकस है एफ, क्या है, एफ है। यहां तक आके समझ में। अब आपका उत्तल दर्पण जो है पूर्ण रूप से बन के क्या हो गया, तैयार हो गया, ठीक, क्लियर हो गया ना। अब हमें क्या करना है कि इस उत्तल दर्पण पर प्रकाश के कितने नियम बताया, यानी प्रकाश के, यानी प्रकाश की जो किरणें हैं वह दर्पणों पर जब पड़ती थी तो तीन प्रकार के प्रतिबिंब बनाने का नियम बताया गया था। पहला बताया गया था कि मुख्य अक्ष के समांतर, और दूसरा बताया गया था फोकस, और तीसरा वक्रता केंद्र से। तो हमें इसमें पहला नियम लागू करना है। कौन सा नियम लागू करना है, पहला नियम। जिसको प्रतिबिंब बनाने का नियम सीखना है वो पीछे वाले वीडियो में देख सकता है, ठीक है, तो आराम से उसको आ जाएगा कि कैसे प्रतिबिंब बनाने का नियम तीन होता था, ठीक। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो प्रकार यानी जो मुख्य अक्ष है, इसी मुख्य अक्ष के समांतर हम एक प्रकाश की किरण ये देखिए प्रकाश की किरण हो गई, ठीक हो गया ना। अब ये प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समांतर गया, ये जो प्रकाश की किरण है कैसे गया है, मुख्य अक्ष के समांतर। जब प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समांतर जाती है तो इस परावर्तक पृष्ठ पर क्या हुआ, टकराया है। तो टकराने के बाद ये क्या होगा कि उत्तल में फोकस की ओर आती हुई क्या होती है, प्रतीत होती है, ठीक है। ये फोकस की ओर आती हुई क्या होती है, प्रतीत होती है। क्लियर हो गया। अब दूसरी पॉइंट समझिएगा। अब यहाँ पर ए ए हो गया और ये क्या हो गया, बी हो गया। ध्यान से देखिएगा, ए से कहाँ गया है, बी तक गया है। और जब यहाँ टकराया तो टकराने पर क्या हुआ कि ये परावर्तन हुआ, तो परावर्तन के पश्चात यह फोकस की ओर आती हुई क्या होती है, प्रतीत होती है, ठीक। अब इस बिंदु पर हो गया। अब एक चीज और आपको पता होगा कि परावर्तक पृष्ठ के किसी भी बिंदु से यदि वक्रता केंद्र से कोई किरण जा रही है या जाती हुई क्या होती है, प्रतीत होती है, क्या होती है, जाती है या जाती हुई क्या है, प्रतीत होती है, तो वह आपतित और परावर्तित किरण के बीच में यदि उसको पीछे खींच दिया जाए उस वक्रता केंद्र से जाती हुई रेखा को, तो वो बन जाता है अभिलंब। क्या बन जाता है, अभिलंब। तो ये जो बी और सी है, तो बी और सी को यदि हम ऐसे मिलाएंगे, ध्यान दीजिएगा, हो गया ना। अब बी और सी को यदि हम आगे बढ़ा दें, क्या बढ़ा दें, आगे आगे, तो ये बन जाएगा अभिलंब। ये क्या बन जाएगा, अभिलंब बन जाएगा, ठीक। इसका नाम हो गया N. N for normal, normal means होता है अभिलंब। तो हो गया ए बी एन और इस परावर्तित किरण का नाम हो गया डी। क्या हो गया, डी। क्लियर समझ में आ गया। अब हमें इन्हीं चित्र की सहायता से क्या करना है, एफ बराबर आर बाई टू या आर बराबर टू एफ क्या करना है, प्रूफ करना है। तो देखो कैसे अब प्रूफ कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। इसमें देखिए परावर्तन का नियम लागू हुआ है। देखिए ए बी एन, तो ये हो गया आपतित किरण और ये हो गया अभिलंब। तो आपको पता है कि आपतित किरण और अभिलंब के बीच कौन सा कोण बनता है, आपतन कोण। और यहाँ पर अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच में क्या बनता है, परावर्तन कोण। तो आपतन कोण और परावर्तन कोण सदैव बराबर होता है प्रकाश के परावर्तन के कौन से नियम में, दूसरे नियम में। तो हम पहला वही लागू करेंगे यहाँ से, देखिए कैसे हो रहा है। कोण ए बी एन, ये कोण है आपका, आई और एक कोण है आपका आर. तो ए बी एन लिखेंगे, ए बी एन बराबर, ध्यान दीजिएगा, डी बी एन, कोण डी बी एन। मतलब इधर से देखिए, इधर से ए बी एन, तो बीच में जो अक्षर आता है वही कोण होता है। तो ए बी एन ये कोण हो गया, और इधर से देखिए डी बी एन ये कोण हो गया। ये आपस में क्या है, बराबर है। क्यों बराबर है, यहाँ लिखेंगे परावर्तन नियम से। किस नियम से बोला गया है, परावर्तन नियम से। ठीक, क्लियर हो गया। अब यहाँ पर ध्यान और देना है आपको है कि परावर्तन के नियम से हो गया है ना। अब इसी फिगर में दूसरा स्टार देखिए यहाँ पर मैं बनाया कि इसमें आपका ये जो एन बी सी है एक तरह से तिर्यक रेखा हो जाएगा। देखिए कैसे हो रहा है, मैं यहाँ पर अलग करके देख रहा हूँ। ये जो मुख्य अक्ष गया है ये हो गया मुख्य अक्ष, ध्यान दीजिएगा ये कौन सा हो गया, मुख्य अक्ष। और मुख्य अक्ष पर यहाँ पर क्या है, पी है, यहाँ पर एफ है और यहाँ पर क्या है, सी है। ये मुख्य अक्ष हो गया। और इसके ऊपर देखिए ए बी जो है, ए बी ए हो गया और ये क्या हो गया, बी हो गया। तो जो ए बी है इसको यदि हम और आगे से बढ़ाएं तो ये दोनों समांतर दिखाई दे रहे हैं। कैसे दिखाई दे रहे हैं, समांतर। और इसी बिंदु बी से ये जो आपका अभिलंब खींचा गया ऐसे है कि नहीं है, तो ये बन गया अब तिर्यक रेखा। कौन सा रेखा बन गया, तिर्यक रेखा। इसका नाम पड़ गया है अब तिर्यक रेखा। जब दो समांतर रेखा, देखिए दो समांतर है, दो समांतर रेखा पर कोई तीसरी रेखा ऐसे क्रॉस करती है तो इस तीसरी रेखा को बोलते हैं तिर्यक रेखा। कैसा रेखा बोलते हैं, तिर्यक रेखा। अब तिर्यक रेखा में क्या क्या विशेषता ध्यान दीजिएगा। ये जो देखिए कोण बना, ये बाह्य क्षेत्र में है। किस क्षेत्र में है, बाह्य। ये जो समांतर रेखा के अंदर कोण बनेगा इसको बोलते हैं अंतः कोण। कौन सा कोण बोलते हैं, अंतः क्षेत्र कहिए, ठीक है। और ये बाहर वाला क्या है, बाह्य क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र है, बाह्य क्षेत्र। नीचे भी क्या है, बाह्य क्षेत्र है। अच्छे समझिएगा, बाहर है बाह्य क्षेत्र, बाहर है बाह्य क्षेत्र, अंदर है तो क्या बोलेंगे, अंतः क्षेत्र बोलेंगे। अब देखिए तिर्यक रेखा के दो ओर, ये तिर्यक रेखा है ना, एक इधर ओर है और एक इस ओर है, तो तिर्यक रेखा के ये बाह्य क्षेत्र का कोण और तिर्यक रेखा के ये अंतः कोण, ये आपस में क्या होता है? बराबर होता है, और इसी को कहते हैं संगत कोण। कौन सा कोण कहते हैं? संगत कोण। तो देखिए संगत कोण कैसे बराबर हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। ए बी एन, तो यहाँ लिखेंगे कोण ए बी एन बराबर, ठीक है, एक कोण हो गया, इसके बराबर है, तो इसका नाम कैसे लिखेंगे? एफ से उठाइए, F C B, F C और बी, तो कोण हो जाएगा एफ सी और बी। किसके अनुसार? यहाँ लिख देंगे ब्रैकेट में संगत कोण से। किस कोण से? संगत कोण से। बोलो आया कि नहीं आया समझ में? आ गया ना समझ में? तो संगत कोण कैसे हुआ है ना, तो ऐसे देखिए ए बी को जब आगे बढ़ाया और मुख्य अक्ष है, ये दोनों समांतर रेखा है, इस पे तिर्यक रेखा का काम किया, ये बाह्य क्षेत्र का कोण है, ये अंतः क्षेत्र का कोण है, एक बाहर है और एक क्या है अंदर है, ये आपस में बराबर होते हैं। यदि यहाँ तीस अंश है तो ये भी तीस अंश है। क्यों है? क्योंकि संगत कोण से है। किस कोण से है? संगत कोण से है। क्लियर हो गया। अब ये जो परावर्तन के नियम से है, इसको हम बना देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट। क्या बना दें? इक्वेशन नंबर फर्स्ट। और ये जो संगत कोण है इसको बना देते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड। बात समझिएगा, ठीक, क्लियर हो गया। तो समीकरण एक और दो से लिखेंगे, समीकरण एक व दो से। अब समीकरण एक और दो को देखिए, तो समीकरण एक में भी कोण ए बी एन है और समीकरण दो में भी कोण ए बी एन है, तो एक A B N, A B N बराबर डी बी एन होता है, यहाँ डी बी एन रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए समीकरण एक और दो से जब दो बराबर, यानी समीकरण एक में भी ए बी एन है, समीकरण दो में भी ए बी एन है, तो कोण ए बी एन के जगह पे क्या रख देंगे? डी बी एन रख देंगे। तो यहाँ हो जाएगा कोण डी बी एन बराबर कोण एफ सी बी। हो गया कि नहीं हो गया? इस समीकरण एक और दो को जब हल करेंगे तो डी बी एन बराबर एफ सी बी आएगा। देखिए अब ध्यान से डी बी एन लिखा है, डी बी एन मतलब एक कोण हो गया, ठीक, क्लियर हो गया। उसके बाद एफ सी बी क्या करा, एफ सी बी, तो देखिए एफ सी और बी, ये तो फिगर में देखिए जैसे यहाँ पर सिद्ध होकर आया है। देखिए ध्यान से डी बी एन है तो ये देखिए डी बी एन एक कोण हो गया, क्लियर। और यहाँ पर क्या करा, एफ सी बी हो गया एक कोण, तो एक कोण और एक कोण आपस में क्या हो गया, बराबर हो गया। क्या हो गया, बराबर हो गया। क्लियर समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे देखिए, जब ये समीकरण एक और दो से हल हुआ है, अब आगे इसी फिगर में मिल रहा होगा, ध्यान, ध्यान दीजिएगा, यहाँ का कोण ये एक थोड़ा सा डॉट डॉट मैंने यहाँ पर किया, ठीक। अब एक कोण देखिए, इसी तिर्यक रेखा वही है, ध्यान दीजिएगा, ये जो तिर्यक रेखा है एन बी सी जो दिखाई दे रहा है, ये तिर्यक रेखा है ना, और यदि हम बी और एफ को ऐसे मिला दिया जाए, बी और एफ को, है ना, तो यहाँ पर एक कोण और बना, तो एक कोण और एक कोण आपस में बराबर होगा, किसके अनुसार? शीर्षाभिमुख कोण। शीर्षाभिमुख का मतलब था आमने और सामने का कोण क्या होता है? बराबर होता है। तो ये देखिए यहाँ पर आमने और सामने दोनों हो रहे हैं ना, तो यहाँ देखिए आर जो है यहाँ के कोण के क्या होगा? बराबर होगा। क्या होगा? बराबर होगा। तो यहाँ नामनीकरण कैसे होगा, ध्यान दीजिएगा, कोण, कोण एन बी ए या ए बी एन बोल दीजिए, है ना, शीर्षाभिमुख यहाँ से उठा लीजिए, एन बी डी ये भी उठा दीजिए यहाँ से, ए यही है ना आपका, यही है, ठीक। तो यहाँ पर डी है, तो यहाँ जगह डी बी एन कोण डी बी एन बराबर किसके होगा, ये देखो डी और बी और एन यहाँ का कोण हो गया, और एक कोण इस कोण के बराबर है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, एफ बी सी। क्या हो जाएगा, एफ बी सी, कोण एफ बी और सी हो जाएगा। किसके अनुसार होगा यहाँ पर, शीर्षाभिमुख से होगा, शीर्षाभिमुख विमुख से हो गया। शीर्षाभिमुख जानते हैं ना, आमने और सामने का, ये बराबर हो गया। अब यहाँ पर ध्यान आपको देना शीर्षाभिमुख से। अब इन दोनों पॉइंटों में देखिए क्या मिल रहा है, डीवीएन डीवीएन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, तो डीवीएन और डीवीएन इसमें मिला, तो यहाँ डीवीएन की जगह पर हम एफ सी बी रख देंगे, तो हो जाएगा कोण एफ सी बी बराबर एफ बी और सी आ गया। मतलब डीबीएन बराबर एफ सी बी है और डीबीएन बराबर एफ बी सी है, तो एक डीबीएन की जगह पर एफ सी बी यहाँ रख देंगे तो आएगा एफ सी बी बराबर एफ बी सी आ गया। यहाँ तक आ गया ना समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ ये जो बराबर होकर आया है, इन दोनों को देखिए और देखकर देखिए कौन सा चीज आ रहा है। देखिए एफ सी बी है, क्या है, एफ सी बी है, तो देखिए एफ सी बी, यहाँ पर भी देखिए एफ सी और बी, एक कोण होगा, जो बीच में अक्षर आता है वही कोण है, उसी पे ध्यान देना है आपको, है ना। तो एफ सी बी, तो देखो एफ सी बी एक कोण हो गया, और दूसरा पॉइंट है एफ बी सी है, एफ बी सी है, तो एक कोण हो गया। एक कोण जब आपस में बराबर है तो एक त्रिभुज का निर्माण हो रहा है कि जिस त्रिभुज के दो कोण बराबर है तो उसके दो भुजा भी क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यहाँ पर हमारा बराबर क्या होगा, ये आधार बन गया। अब ये क्या बन गया, आधार, क्योंकि इसी पर कोण बराबर है तो जिस आधार पर कोण बराबर हो उसको छोड़कर बाकी शेष दो भुजा आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो यहाँ लिख देंगे सी एफ बराबर सी एफ बराबर बी एफ हो गया। ठीक, कैसे बराबर हुआ आपको पता चल गया होगा किसके, क्योंकि त्रिभुज के जिस त्रिभुज के हो गया ना, तो यहाँ पर है जिस त्रिभुज के दो कोण बराबर होते हैं उसके दो भुजा भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो ये जो एक त्रिभुज का निर्माण हुआ था इसमें दो कोण आपस में बराबर हुए तो दो भुजा भी आपस में क्या हो गया, बराबर, जिसको सी एफ बराबर क्या लिखे हैं, बी एफ लिखे हैं। ठीक, क्लियर, यहाँ तक समझ में आ गया आपको। अब ध्यान ये देना है कि यहाँ पर जो फिगर में द्वारक बना है वो द्वारक बहुत छोटा है, लेकिन आपको थोड़ा सा स्पष्टीकरण करने के लिए थोड़ा सा दूर बनाया गया है ना, लेकिन द्वारक वास्तव में है क्या, बहुत छोटा है। तो यहाँ लिखेंगे जब द्वारक छोटा है तब बिंदु बी, बिंदु पी, पी के निकट होगा। अब ध्यान दीजिएगा, जब द्वारक छोटा है, ये जो द्वारक यहाँ से बनेगा बिंदु बी से इस मुख्य अक्ष पर जब लंब खींचा जाएगा तो ये द्वारक हो जाएगा। तो कह रहा कि जब द्वारक छोटा होता है, जब द्वारक क्या होता है, छोटा होता है, तब बिंदु जो बी है, ये जो बिंदु बी है वो कहाँ आ जाएगा, पी पर आएगा। मतलब बिंदु बी व पी एक दूसरे के क्या हो जाएंगे, संपाती हो जाएंगे। ठीक है, तो इस समय जब ऐसा स्थिति होता है तो ये जो बी एफ है, क्या है, बी एफ है, वो किसके बराबर हो जाएगा आपका, पी एफ के बराबर हो जाएगा। किसके बराबर हो जाएगा, पी एफ के बराबर हो जाएगा। समझ आया? ऐसी स्थिति कब होगी, ये जो बी एफ बराबर पी एफ कैसे आया, ये जो बी एफ है, है ना, और ये जो पी एफ है ये बराबर कब होगा, जब बिंदु बी कहाँ, पी पर होगा। और कब होगा? तो यहाँ पर बोला कि जब दर्पण का द्वारक छोटा होता है, तब बिंदु बी बिंदु पी के क्या होता? बहुत निकट होता, बहुत पास, इतना पास होता है कि ये एक दूसरे के क्या हो जाते हैं? संपाती हो जाते हैं। अर्थात जो बी एफ की दूरी है वही किसकी दूरी हो जाएगा? पी एफ की दूरी हो जाएगा। तो इसलिए बी एफ बराबर क्या लिख दिए हैं? पी एफ लिख दिए हैं। ठीक, अब ध्यान देना है आपको कि यहाँ देखिए सी एफ बराबर बी एफ लिखा है कि नहीं लिखा है, है ना। तो यहाँ पर जो सी एफ और बी एफ आपस में बराबर हैं, तो क्या हम इसमें सी एफ के जगह पर, है ना, पी एफ लिख सकते हैं? तो या ऐसे लिख सकते हैं, या ये जो सी एफ बराबर बी एफ है, तो यहाँ लिख देंगे हम लोग सी एफ बराबर बी एफ, और इधर बी एफ बराबर क्या आया? पी एफ आया। क्लियर? ये ध्यान दीजिएगा, सी एफ बराबर क्या लिखा है? बी एफ लिखा है, और इधर बी एफ बराबर क्या आया है? पी एफ आया है। मतलब सी एफ बराबर बी एफ बराबर पी एफ आएगा। देखिए जरा फिगर में ध्यान दीजिएगा, सी एफ यहाँ पर है, ठीक, क्लियर, बी एफ यहाँ, ये पहले से बराबर था, और ये जो हमने बराबर करके लाया तो वो पी एफ है कि नहीं है, क्लियर आ गया। अब हमें क्या करना है कि एफ बराबर आर बाई टू हमें प्राप्त करना है। तो देखिए कैसे प्राप्त करना है, ध्यान से देखिएगा। ये जो पीसी है, क्या है? पीसी, पीसी बराबर क्या होगा? पीसी जो है यहाँ से यहाँ तक है, तो ये पीसी जो है ये ध्रुव है और वक्रता केंद्र है, तो ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच, ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी को बोलते हैं वक्रता त्रिज्या, और वक्रता त्रिज्या दर्शाया किसे जाता है? आर से, ठीक। और ध्रुव और फोकस के बीच की दूरी होती है एफ, स्मॉल एफ, जिसको बोलते हैं फोकस दूरी बोलते हैं। तो ये जो पीसी है, पी और सी दो टुकड़े में बटा है, है ना, तो पीसी बराबर हो जाएगा पीएफ प्लस सीएफ, ठीक है। अब जो पीसी है वो क्या है? स्मॉल आर है। ये जो पीएफ है, ध्यान दीजिएगा, अब पीएफ सीएफ बराबर, देखिए सीएफ बराबर बीएफ, बीएफ बराबर पीएफ है, तो सीएफ के जगह पर, सीएफ के जगह बीएफ भी हो सकता है, सीएफ के जगह क्या हो सकता है? पीएफ भी हो सकता है। तो यहाँ हो जाएगा पीएफ, अब हो जाएगा आर बराबर एक पीएफ एक पीएफ मिलके हो जाएगा टू पीएफ, क्लियर हो गया। अब यहाँ पर आर बराबर टू पीएफ हो गया, तो आर बराबर यहाँ पर टू है, ये है, ये पीएफ जो है इस पीएफ का वैल्यू स्मॉल एफ हो गया, आया कि नहीं आया? तो आ गया आर बराबर क्या आया? टू एफ आया। अब यहाँ पर या करके ऐसे लिख सकते हैं कि जो आर बराबर टू एफ आया है तो एफ बराबर क्या आ सकता है? आर बाई टू भी आ सकता है। ये हो गया हेंस प्रूव।
ठीक, क्लियर हो गया। तो इस तरह हमने क्या किया, उत्तल दर्पण के लिए भी क्या किया, एफ बराबर आर बाई टू क्या किया, प्राप्त कर लिया, या आर बराबर टू एफ क्या हो गया, सिद्ध हो गया। ठीक है, तो आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक करें और क्या करें, कमेंट करें। ठीक।